Darbhanga airport से उड़ान भरने वाले यात्रियों के लिए एक और बड़ी खुशी की खबर आ रही है। बल्कि यूं कहें कि ये पूरे बिहार के हवाई यात्रियों के लिए बड़ी खुशखबरी है तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। दरअसल अब तक बिहार के पटना, गया और Darbhanga Airport से बड़े-बड़े शहरों और देश के महानगरों तक के लिए ही कनेक्टिंग या सीधी फ्लाइट की व्यवस्था है। पटना, गया और Darbhanga Airport से आपस में किसी भी तरह की फ्लाइट की व्यवस्था अब तक नहीं की गई है, लेकिन अब इसी को लेकर ये बड़ी खुशखबरी सामने आ रही है। अब आप दरभंगा से उड़कर पटना और गया पहुंच सकते हैं। इसी तरीके से गया से उड़कर दरभंगा और पटना जा सकते हैं, तो पटना से उड़कर गया और दरभंगा की यात्रा भी आप कर सकते हैं। इतना ही नहीं, यहाँ से जमशेदपुर की भी फ्लाइट शुरू हो सकती है। ये फ्लाइट सीधी होंगी या कनेक्टिंग फ्लाइट होंगी, इसका खुलासा अब तक नहीं हुआ है। दरअसल बिहार में एयरपोर्ट सलाहकार समिति की बैठक में पूर्व केंद्रीय मंत्री और पटना साहिब के सांसद रविशंकर प्रसाद ने ये प्रस्ताव केंद्र सरकार को भेजने का निर्णय लिया। रविशंकर प्रसाद ने कहा कि देश के भीतर कई बड़े महानगरों से बिहार की फ्लाइट हैं, लेकिन राज्य के भीतर सीधी फ्लाइट या कनेक्टिंग फ्लाइट की व्यवस्था अब तक नहीं की गई है। बैठक में रविशंकर प्रसाद ने कहा कि न सिर्फ बिहार बल्कि पड़ोसी राज्य झारखंड से भी कनेक्टिविटी की बेहतर संभावनाएं हैं। इसके तहत पटना, गया और दरभंगा से जमशेदपुर के लिए भी फ्लाइट शुरू करने की बेहतर संभावनाएं हैं। इस बैठक में यह भी निर्णय लिया गया कि पटना मेट्रो की कनेक्टिविटी भी पटना एयरपोर्ट से की जाएगी। एयरपोर्ट सलाहकार समिति की इस बैठक में लिए गए निर्णय को काफ़ी महत्वपूर्ण माना जा रहा है, क्योंकि हाल ही में राज्यसभा और लोकसभा में केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने बिहार के एयरपोर्ट के डेवलपमेंट पर कई बार बड़ी बातें कही हैं। नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया के अनुसार बिहार में पटना, गया और Darbhanga Airport के डेवलपमेंट की कई परियोजनाएं चल रही हैं। साथ ही यहां मुजफ्फरपुर, रक्सौल, पूर्णिया और गोपालगंज एयरपोर्ट को भी फंक्शनल बनाने की दिशा में काम किया जा रहा है। ऐसे में आने वाले समय में दूसरे बड़े राज्यों की तरह बिहार में भी कई शहरों की कनेक्टिंग और सीधी फ्लाइट की व्यवस्था हो जाएगी। दरअसल रोड और रेल ट्रांसपोर्टेशन पर बढ़ते दबाव की वजह से देश और दुनिया में हवाई मार्ग को बेहतर माना जा रहा है और इसको विकसित करने की कई संभावनाएं तलाशी जा रही हैं। भारत के कई राज्यों में बड़े शहरों के बीच एयर कनेक्टिविटी है, लेकिन बिहार में अब तक ये व्यवस्था नहीं हो पाई है।
हमारे पड़ोस में स्थित छोटे देश नेपाल में भी कई शहरों के बीच कनेक्टिविटी है। वहाँ से जनकपुर, काठमांडू और पोखरा जैसे शहरों के लिए छोटी छोटी उड़ानों की व्यवस्था की गई है, जिसका पर्यटकों और वहाँ के आम लोगों को काफ़ी फ़ायदा मिलता है। इसकी तर्ज पर अगर बिहार के छोटे शहरों के बीच एयर कनेक्टिविटी की सुविधा बहाल की जाती है तो इससे लोगों को काफ़ी सुविधा मिलेगी। ज़्यादा एयरपोर्ट शुरू होने से कई बड़ी कंपनियां यहां विमानन सेवा देने आएंगी और इससे किराया में भी किफ़ायत मिलेगी। मिथिला की ऐसी ही पॉजिटिव खबरें देखने के लिए हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।